नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे सिंपल pharmacy study चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की video में हम बात करेंगे iron and folic acid tablet के बारे में। दोस्तों, इसके उपयोग के बारे में बात करेंगे, कैसे आपको उपयोग करना है इसके बारे में बात करेंगे, इसके कॉमन साइड इफेक्ट देखेंगे हम कौन कौन से आएंगे इस टैबलेट को लेने के बाद। दोस्तों, सावधानियों के बारे में बात करेंगे कि कौन सी सावधानियां आपको रखनी चाहिए इस टैबलेट का इस्तेमाल करते समय। दोस्तों, इसके हम कंट्रा इंडिकेशन के बारे में बात करेंगे कि किन दवाइयों के साथ में इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, माई सेल्फ धर्मेंद्र फार्मासिस्ट, मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं। मैं इस चैनल पे आपको मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी और फार्मेसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देता रहता हूं। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं फ्रेंड्स, इसमें दो मेडिसिन हैं मेनली। एक है फ्रेंड्स ड्राइड फेरस सल्फेट 335 mg और फोलिक एसिड है 0.5 mg। दोस्तों, अगर हम इसके उपयोग के बारे में बात करें तो इसका उपयोग मुख्य रूप से अगर शरीर में खून की कमी है तो उसको पूरा करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, अगर शरीर में फोलिक एसिड की कमी है तो उसको पूरा करने के लिए इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अगर आपके Anemia है तो उसको ठीक करने के लिए इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो दोस्तों, आप इसे खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद में ले सकते हैं, लेकिन इसको एक निश्चित समय पर लेना ज्यादा बेहतर होता है। जैसे आज आपने आठ बजे लिया और तो कल अगर आप इसे आठ बजे लेते हैं तो ज्यादा बेहतर माना जाता है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं इसके कॉमन साइड इफेक्ट के बारे में कि कौन-कौन से साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं इस टैबलेट का इस्तेमाल करने के बाद। दोस्तों, कब्ज आपके हो सकती है, पेट खराब हो सकता है, रैश निकल सकते हैं, खुजली हो सकती है, दस्त लग सकती है और फ्रेंड्स मतली या फिर उल्टी हो सकती है। ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी सावधानियां आपको रखनी चाहिए इस टैबलेट का इस्तेमाल करते समय। दोस्तों, एल्कोहल के साथ में इस टैबलेट का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। अगर कोई माता बच्चे को दूध पिलाती हैं या फिर कोई माता प्रेग्नेंट है तो उस केस में ये टैबलेट सेफ है। ड्राइविंग में फ्रेंड्स ये टैबलेट अनसेफ है। लीवर की या फिर किडनी की अगर आपको कोई बीमारी है तो उस केस में अपने डॉक्टर से सलाह लें, फिर इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि किन दवाइयों के साथ इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इसके कंट्रा इंडिकेशन के बारे में। दोस्तों, एल्प्राजोलाम के साथ में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कोलेकैल्सिफेरॉल या फिर एस्कॉर्बिक एसिड सिप्रोफ्लॉक्सासिन के साथ में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, क्लोड्रोनेट या फिर साइनोकोबालामाइन के साथ में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। डिफेरिप्रॉन या फिर इर्गोकैल्सिफेरॉल के साथ में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि मार्केट में आपको ये किस नेम से और कितने रुपए की मिल जाएगी। तो दोस्तों, daily iron tablet के नाम से आती है, जो कि पचास रुपए की टेन टैबलेट आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगे। दोस्तों, उम्मीद है video आपको अच्छा लगा होगा। अगर video आपको अच्छा लगा है तो video को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले video में फ्रेंड्स, टेक केयर।